मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं DharmaShiksha। DharmaShiksha में हर रोज की तरह एक बार फिर से मैं हाजिर हूं आज का संपूर्ण राशिफल लेकर। ये संपूर्ण राशिफल है शुक्रवार यानी कि 17 जून 2022 का। अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संवत 2079 आषाढ़ माह कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि, जो कि आज सुबह के 9:56 तक रहने वाला है। तदुपरांत फिर चतुर्थी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र आज उत्तराषाढ़ा रहने वाला है दिन के 2:10 तक। तदुपरांत फिर श्रवण नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। व्रत त्योहार में आज है संकष्टी गणेश चतुर्थी का व्रत। साथ ही मृत्युबान की समाप्ति होगी रात्रि के 9:35 पर और सर्वार्थ सिद्धि योग दिन के 2:10 से आरंभ होगा। मित्रों अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार से जानना है, एक एक मुहूर्तों के बारे में जानना है, तो डिस्क्रिप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर आप आज का पंचांग विस्तार पूर्वक जान सकते हैं, एक एक मुहूर्तों के बारे में जान सकते हैं। आज के संपूर्ण राशिफल के वीडियो में हम जानने वाले कुल 12 राशियों का आज का राशिफल। साथ ही हम जानेंगे आज का शुभ समय, अशुभ समय, दिशाशूल, शुभ खाद्य, राशि अनुसार क्या खाद्य पदार्थ आपके लिए शुभ रहेगा, राशि अनुसार कौन सा रंग शुभ रहने वाला है और राशि अनुसार कौन सा लकी नंबर आपके लिए रहेगा। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए ताकि आपको संपूर्ण राशिफल की जानकारी हो पाए। राशिफल का वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, कमेंट बॉक्स में जय माता दी तो जरूर लिखें। मित्रों आज के 12 राशि का राशिफल आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए हम सभी मिलकर एक बार जान लेते हैं आज ग्रहों की स्थिति क्या है, क्योंकि ग्रहों की स्थिति पर ही पूरा का पूरा राशिफल निर्भर करता है। आज शुक्र और राहु दोनों एक साथ मेष राशि में, बुध वृष राशि में, सूर्य मिथुन राशि में, केतु तुला राशि में, चंद्रमा मकर राशि में, शनि kumb राशि में, गुरु और मंगल दोनों एक साथ मीन राशि में विराजित है। तो इन्हीं सभी ग्रहों का मिला हाल आज के राशिफल में हम जानेंगे। तो आइए बात करेंगे पहली राशि मेष राशि की। मेष राशि में चंद्रमा चौथे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आप किसी पर भी अपनी बातें थोपने की कोशिश ना करें, आपको यहां से नुकसान हो सकता है। आपके दोस्तों के साथ अच्छे संबंध बना के रखने का प्रयास आपको करना चाहिए। उनसे लड़ाई झगड़े की संभावना बन रही है। शांति से अगर काम लेंगे तो आपके बहुत सारे काम बन भी सकते हैं। अपने लग्न और आत्मविश्वास से आप अपने कार्यों को बेहतर ढंग में कर पाएंगे। जो तक मीडिया से जुड़े हुए हैं उनके लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। व्यापार और धन की बात करें तो आज आप अपने साहस और पराक्रम के बल पर अपने कार्य क्षेत्र में स्थिति को सुधार सकते हैं। आपका आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, यश और कीर्ति में वृद्धि भी होगी। आपके व्यापार में तेजी देखने को मिलेगा। अपने काम पर फोकस रहें, इससे आपको फायदा होगा। नौकरी करने वाले जातकों के अपने सीनियर अधिकारियों से मतभेद बढ़ सकते हैं, तो यहाँ पे आपको सावधानी निश्चित तौर पर रखनी चाहिए। अपने फिजूल खर्चों पर नियंत्रण भी रखना चाहिए। विद्यार्थी की बात करें तो आज विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में शुभ फलों की प्राप्ति होगी, तो डटकर मेहनत करें, सफलता इसी से मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें, जिन जातकों को जोड़ों का दर्द रहता है उन्हें आज परेशानी हो सकती है। आज आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। व्यायाम करें, योग करें, इससे आपके स्वास्थ्य में फायदा होगा।
प्रेम संबंध की बात करें तो आज आपके जीवन साथी के साथ किसी दूसरे के वजह से मतभेद उत्पन्न हो सकते हैं, तो कुछ भी ऐसा सोचने से पहले बातों को गहराई से जरूर जानें। आज की नगर मसूर की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गुलाबी रंग, लकी नंबर 9 रहने वाला है। बात करेंगे वृष राशि की। वृष राशि में चंद्रमा आज पांचवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको कई प्रकार के परेशानियों से मुक्ति मिल सकती है। कलात्मक कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी। आपके व्यक्तित्व में सकारात्मक बदलाव भी आ सकता है। अपनी माता के साथ कुछ समय जरूर बिताएं और उनकी मन स्थिति को समझें। इससे आपको असीम मन की शांति प्राप्त होगी। यदि आप शादीशुदा हैं तो आपके ससुराल पक्ष से किसी के साथ वाद विवाद हो सकते हैं, तो यहाँ पे सावधानी बरतें। आज अपने बच्चों की पढ़ाई को लेकर चिंतित रह सकते हैं। इसके लिए आपको अपने बच्चों की पढ़ाई में रुचि को समझनी होगी। बच्चों को उनके करियर के प्रति प्रेरित भी करें। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापारियों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, जिसका फायदा आपको व्यापार में मिलेगा। आज किसी जरूरतमंद व्यक्ति को धन का दान जरूर करें। नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज के दिन सामान्य रहने वाला है। नौकरी में परिवर्तन करने का मन भी आपका हो सकता है। कुछ जातकों को सट्टेबाजी से लाभ भी आज मिल सकता है। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों का मन चंचल रह सकता है। अपने आप को सोशल मीडिया और मोबाइल फोन से थोड़ा दूर रखें। अब आपको अपने करियर के प्रति सचेत भी हो जाना चाहिए। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको किसी प्रकार की चिंता रह सकती है। मन अशांत भी रहेगा। जो जातक पहले से बीमार हैं उन्हें अपने स्वास्थ्य का ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। अब प्रेम संबंध की बात करें तो आज आप जीवन साथी को समय दे पाएंगे। जीवन साथी पर किसी प्रकार का शक करने से पहले सच्चाई को जानने की कोशिश करें। अगर आप लंबे समय से प्यार के इजहार की सोच रहे हैं, यह समय आपके लिए अच्छा साबित हो सकता है। आज के दिन हरी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सुनहरा रंग, लकी नंबर 7 रहने वाला है। बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि में चंद्रमा छठे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपके कार्यों की अधिकता रहेगी। कार्य क्षेत्र में परिवर्तन का मन भी आपका हो सकता है। आज आप अपनी वाणी की मधुरता से बहुत सारे कार्यों को निपटा सकते हैं। अगर आप अपनी वाणी पर अंकुश नहीं लगाएंगे तो बहुत सारे लोगों के आक्रोश का सामना आपको करना पड़ सकता है। शासन और सत्ता के लोगों से कुछ सहयोग आपको मिल सकता है। आपके परिवार की प्रतिष्ठा भी बढ़ेगी। अगर कुछ नया कार्य आरंभ करना चाहते हैं तो इसमें कुछ समस्या उत्पन्न हो सकती है। मन में किसी प्रकार की चिंताएं भी रह सकती है। व्यापार और धन की बात करें, अगर कहीं आपके पैसे बकाया हैं तो वहां से पैसे वसूली की पूरी संभावना बन रही है। पिछले कर्ज को आप चुका पाएंगे। व्यापार में अगर कुछ लंबे समय से दिक्कतें चली आ रही है तो उसे खत्म करना अब अति आवश्यक हो गया है, वरना इससे बहुत ज़्यादा हानि का सामना आपको करना पड़ सकता है। विद्यार्थी की बात करें तो आज आपका मन पढ़ाई में लगेगा, लेकिन सफलता प्राप्त करने के लिए आपको और भी ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत है। स्वास्थ्य की बात करें, जिन जातकों को जोड़ों का दर्द या गठिया से संबंधित समस्या रहती है उन्हें थोड़ी परेशानी का सामना भी करना पड़ सकता है। आज आपको तनावपूर्ण वातावरण में रहने की सलाह बिल्कुल भी नहीं दी जा रही है।
व्यापार और धन के बाद बात करेंगे अब प्रेम संबंध की। आज आपका पारिवारिक जीवन सुखमय रहेगा। जीवन साथी को समय दें और उसे समझें। इससे प्रेम संबंध में नई ऊर्जा का संचार भी होगा। लेकिन प्रेम संबंधों में सोच समझ कर आगे बढ़ें। किसी तीसरे व्यक्ति की वजह से आपके प्रेम संबंधों में दरार उत्पन्न ना होने दें। आज के दिन गेहूं से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग पीला रंग, लकी नंबर 6 रहेगा। बात करेंगे कर्क राशि की। कर्क राशि में चंद्रमा 7वें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आप अपनी बातों को समाज में मजबूती के साथ रख पाएंगे। आपके बच्चों के साथ आपका समय अच्छा बीतेगा। कई मायनों में आज के दिन आपकी चुनौतियों से बाहर रह सकता है। आज अगर आपको जीवन का कोई भी बड़ा फैसला लेना हो तो किसी अनुभवी लोगों की सलाह जोड़ लें। आपके मन में आज कोई नकारात्मक विचार आ सकता है जिससे आपका कार्य प्रभावित हो सकता है। आज आपकी बोली गई बातों को आपके प्रतिद्वंदियों द्वारा तोड़ मोड़ कर पेश किया जा सकता है, तो कुछ भी बोलते समय सावधानी बरतें। किन्हीं किन्हीं जातकों के उनके पिता के साथ संबंध बिगड़ सकते हैं, तो यहाँ पे आपको सावधानी बरतनी चाहिए। आज अगर घर से अपने बड़े का आशीर्वाद लेकर किसी काम के लिए निकलेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। ऑफिस या व्यापार में आपके सहकर्मियों के साथ आपका दिन अच्छा बीतेगा। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। जो आज तक व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाभ हो सकता है। समान व्यापारियों के बीच आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी। आवश्यकता होने पर आपके भाई बहनों से आपको आर्थिक मदद भी मिल सकती है। नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज के दिन अच्छा रहने वाला है। ऑफिस में सहकर्मी और सीनियर के बीच आपका मान सम्मान बढ़ेगा। विद्यार्थी की बात करें तो आज आप लक्ष्य प्राप्ति के लिए ज़्यादा मेहनत करने की आपको आवश्यकता है। ज़्यादा मेहनत करेंगे तो ही आपको सफलता की प्राप्ति होगी, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल न रखें। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य की दृष्टि से कुल मिलाकर आपके लिए अच्छा दिन रहने वाला है। किन्हीं किन्हीं जातकों को किसी प्रकार की चिंता रह सकती है। प्रेम संबंध की बात करें तो विवाहित जातकों को आज जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा। जो आज तक अविवाहित है उन्हें कोई नया पार्टनर भी मिल सकता है। आज के दिन अगर तांबे के बर्तन में पानी पीते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग क्रीम कलर, लकी नंबर 3 रहने वाला है। बात करेंगे सिंह राशि की। सिंह राशि में चंद्रमा 8वें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको परिवारजनों का साथ मिलेगा, खास करके बड़े भाई बहनों से। माता पिता से भी कुछ आर्थिक सहयोग आपको मिल सकता है। परिवार में सुख शांति का माहौल बना रहेगा, जिसके फलस्वरूप घर में सकारात्मकता भी रहेगी। लेकिन आज आपके लिए लड़ाई झगड़े के योग बन रहे हैं, तो आपको सबसे अच्छे संबंध बना के रखने का प्रयास करना चाहिए, खास करके सगे संबंधियों से, पड़ोसियों से। किन्हीं किन्हीं जातकों को कोई अच्छा दोस्त भी मिल सकता है, लेकिन किसी नए पर भरोसा करने से पहले उसके जांच जरूर करें। आज आपके जिद्दी रवैये की वजह से आपको कुछ नुकसान भी हो सकता है।
तो कल्पनाओं के पीछे ना दौड़ें, सोच समझ कर ही काम लें। अगर अपने पिता और धर्मगुरु की सलाह से कार्यों को करेंगे तो आपको सफलता मिलेगी। व्यापार और धन की बात करें तो आज आपको व्यापार में कड़ी चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन इस चुनौती से घबराएं नहीं, बल्कि इसका सामना डटकर करें। आज किसी से पैसे उधार लेने से बिल्कुल बचें। कर्ज लिए गए पैसे आप जल्दी से आज चुका नहीं पाएंगे। जो जातक नौकरी कर रहे हैं उनके सहकर्मियों के साथ उनके संबंध बिगड़ सकते हैं। आज आपके सहकर्मी आपके बड़े प्रतिद्वंदी भी साबित हो सकते हैं। इससे बचने के लिए अपने सीनियर के सामने अपने आप को अच्छे से प्रेजेंट करें। आज आपके खर्चों में वृद्धि भी होगी। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन सामान्य रहने वाला है। अपने समय को बर्बाद करने से बचें। समय का एक एक पल महत्वपूर्ण है, उस पल का लाभ जरूर उठावें। अभी अपना ध्यान सिर्फ और सिर्फ अपने पढ़ाई में ही लगावें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, लेकिन आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। तले भुने और मसालेदार खानों से दूर रहना चाहिए। प्रेम संबंध की बात करें, जीवन साथी से हल्की नोकझोंक के बाद अच्छे संबंध भी बनेंगे। आपको कोई पार्टनर भी आज मिल सकता है, लेकिन पार्टनर का चुनाव करने में सावधानी बरतें। प्यार के इजहार करने से बचें। आज के दिन अगर गुड़ खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग केसरिया रंग, लकी नंबर 9 रहने वाला है। बात करेंगे कन्या राशि की। कन्या राशि में चंद्रमा 9वें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आप अपनी बातों को समाज में अच्छे ढंग से रख पाएंगे, जिसके फलस्वरूप आपके चाहने वालों की संख्या में वृद्धि भी होगी। अगर आप राजनीति से जुड़े हुए हैं तो उसका भरपूर लाभ भी आपको मिलेगा। आपके संतान का सहयोग आपको प्राप्त होगा। कोई पुराना फंसा हुआ रुका हुआ काम भी पूरा हो सकता है। सरकारी कार्यों से आपको लाभ मिलेगा। आज आपको आपके मित्रों का सहयोग भी प्राप्त होगा। आज आप मानसिक शांति का अनुभव करेंगे, लेकिन कुछ जातक किसी अज्ञात भय से परेशान भी रह सकते हैं। व्यापार और धन की बात करें, चाहे व्यापार करते हो जॉब करते हो, आपके अधीनस्थ कर्मचारियों का सहयोग आपको प्राप्त होगा। किसी करीबी मित्र या सगे संबंधियों की मदद से व्यापार में लाभ भी हो सकता है। आज आपके व्यापारिक प्रतिद्वंदी आपको व्यापार में नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन व्यापार में आपकी स्थिति फिर भी अच्छी बनी रहेगी। जिन जातकों को मकान या गाड़ी की तलाश है उनकी तलाश पूरी हो सकती है। जो तक नौकरी कर रहे हैं उनके लिए भी आज के दिन अच्छा रहने वाला है। ऑफिस में कोई नई जिम्मेदारी आपको दी जा सकती है। आपके ट्रांसफर होने के योग भी बन रहे हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। जो विद्यार्थी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन्हें भी सफलता मिल सकती है। आज स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहने वाला है। मानसिक शांति का अनुभव भी करेंगे। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों को सुदृढ़ बनाने के लिए आज अपने जीवन साथी के साथ समय बिताएं। अपने आप को ऊंचा और अपने जीवन साथी को नीचा दिखाने की कोशिश तो भूल कर भी ना करें। इससे वाद विवाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। जिन अविवाहित जातकों को साथी की तलाश है उनकी खोज पूरी हो सकती है। आज के अगर दूध या दूध से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गुलाबी रंग, लकी नंबर 7 रहने वाला है।
बात करेंगे तुला राशि की। तुला राशि में चंद्रमा 10वें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपके कार्य क्षेत्र में आपको सम्मान की प्राप्ति होगी। आप जो भी काम करते हैं उसमें आपको प्रोत्साहन मिल सकता है। आपके प्रतिद्वंदियों को परास्त करने में आपको सफलता प्राप्त होगी। अपने घर के कार्यों में आज आप व्यस्त भी रहेंगे। भगवान के प्रति आपकी आस्था बढ़ेगी, लेकिन संतान की तरफ से थोड़ी चिंता भी आपको रह सकती है, तो अपनी संतान का ध्यान रखें। घर में कलह का माहौल भी बन सकता है। आज आप आत्मविश्वास से भरपूर रहेंगे, परंतु पिता के स्वास्थ्य से थोड़ा चिंतित भी रह सकते हैं। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज आप में आत्मविश्वास भरपूर होने के कारण आप मानसिक तौर पर मजबूत नजर आएंगे, जिसका फायदा आपको व्यापार में मिलेगा। जो तक नौकरी कर रहे हैं उन्हें अपने सहकर्मियों से चुनौती मिल सकती है। आज आपके खर्चे भी ज़्यादा हो सकते हैं, तो अपने फिजूल खर्चों पर नियंत्रण जरूर रखें। बात करेंगे विद्यार्थी की। आज आपके मित्र आपका ध्यान पढ़ाई से भटका सकते हैं। मोबाइल फोन में ज़्यादा समय बर्बाद ना करें, अपने पढ़ाई पर ही ध्यान दें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना चाहिए। कोई पुरानी बीमारी आपको परेशान कर सकती है। कुछ जातकों को जोड़ों का दर्द परेशान कर सकता है, तो हल्का व्यायाम करना आपके लिए अति उत्तम रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी के साथ आज आप समय बिता पाएंगे। साथ ही आप यह भी जान पाएंगे कि आपका पार्टनर आपसे कितना प्यार करता है। आज के दिन उड़द की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सफेद रंग, लकी नंबर 2 रहने वाला है। बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि में चंद्रमा 11वें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप जो मेहनत आपने अपने बीते दिनों में किया है उसका फल आपको मिलेगा, जिसके कारण आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। आज आपको अगर कोई नया कार्य करते हैं तो उसमें सफलता मिलेगी। नए लोगों से मिलना और दोस्ती होना संभव है। आपको कुछ पारिवारिक समस्या का सामना भी करना पड़ सकता है, लेकिन अगर आप अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करेंगे तो पारिवारिक समस्या सुधारने में भी आपको सफलता मिलेगी। आज आपके धैर्य में कमी आ सकती है, लेकिन इससे बने हुए काम भी बिगड़ेंगे, तो आपको धैर्य में कमी बिल्कुल नहीं आने देनी चाहिए। विद्यार्थी की बात करें तो आज आप अपने बात करने की क्षमता और काम करने की क्षमता से अपने व्यापार में वृद्धि कर पाएंगे। आपकी आय में बढ़ोतरी होगी। जो अब तक नौकरी कर रहे हैं उनके सीनियर अधिकारी उनसे प्रसन्न रहेंगे। आज किसी को कर्ज देने से बिल्कुल बचें। अगर कोई बहुत जरूरतमंद व्यक्ति ना हो तो उसे पैसे उधार ना दें, ऐसे पैसे आपके डूब सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। आज आप अपनी पढ़ाई के लिए अनुकूल स्थिति का अनुभव करेंगे, तो ऐसी स्थिति का लाभ जो उठावें, ज़्यादा से ज़्यादा अपनी पढ़ाई पर ही ध्यान दें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज अपने खान पान का ध्यान रखें। पेट से संबंधित किसी दिक्कत का सामना आपको करना पड़ सकता है। प्रेम संबंध की बात करें, छोटी छोटी बातों को लेकर आप अपने जीवन साथी से आज उलझ सकते हैं। एक दूसरे से वाद विवाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, लेकिन यह सब होने के बावजूद आपके रिश्ते मधुर बने रहेंगे। जीवन साथी या प्रेमी प्रेमिका के साथ समय बिताएं, इससे आपके प्रेम संबंध अच्छे बनेंगे। आज के चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग, लकी नंबर 9 रहने वाला है।
बात करेंगे धनु राशि की। धनु राशि में चंद्रमा 12वें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आप किराए के मकान में रहते हैं तो आपके मकान मालिक के साथ संबंध बिगड़ सकते हैं, तो यहाँ पे सावधानी बरतें। आज आपको संतान की तरफ से खुशी हो सकती है। परिवार में सकारात्मक वातावरण इस कारण बनेगा। किसी पुरानी समस्या का अंत भी संभव है। आपके आत्मविश्वास में कमी आ सकती है। साथ ही अपने वाणी पर नियंत्रण रखें, क्योंकि आज आपके लड़ाई झगड़े भी हो सकते हैं। ऑफिस में अपने सीनियर जो आपके हैं वो किसी काम को लेकर आपको उकसा सकते हैं। धैर्य से काम लें, यह एक सोची समझी साजिश भी हो सकती है। व्यापार और धन की बात करें तो आज आपको व्यापार में हानि का सामना करना पड़ सकता है। अगर आप किसी के साथ पार्टनरशिप पर व्यापार करते हैं तो उनके साथ मिलकर आप अपने व्यापार को लाभ में ले जा सकते हैं। अगर अच्छी योजना बनाएंगे और उस पर अमल भी करेंगे तो आप अपने हानि को लाभ में बदल सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों का मन चंचल रहेगा। पढ़ाई के अलावा अन्य चीज़ों में समय बर्बाद ना करें, अपने पढ़ाई पर ध्यान दें। शिक्षा के क्षेत्र में विद्यार्थियों का दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपका मन अशांत रहेगा। मेडिटेशन करना आपके लिए लाभदायक सिद्ध हो सकता है। जो जातक हाई ब्लड प्रेशर, डायबिटीज या दिल के रोगी हैं, उन्हें अपना ध्यान विशेष तौर पर रखना चाहिए। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी को समय दें, उनकी भावनाओं की कदर करें, इससे आपके प्रेम संबंधों में मिठास उत्पन्न होगी। प्यार के इजहार करने के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। आज के दिन दूध से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सफेद रंग, लकी नंबर 3 रहने वाला है। बात करेंगे मकर राशि की। मकर राशि में चंद्रमा प्रथम स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको आपके दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा। कोई भी निर्णय भावुकतावश ना लें, ऐसे निर्णयों से आप परेशानी में पड़ सकते हैं। बेरोजगार जातकों को रोजगार की प्राप्ति हो सकती है। आपको आज भाग्य का साथ भी मिलेगा। परिवार के दो सदस्यों के बीच मनमुटाव बढ़ सकता है। आज अगर पूरे परिवार के साथ कोई धार्मिक कार्य करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। आज आपको आपके सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा, लेकिन ध्यान रहे वह आपके काम का क्रेडिट भी लेने का प्रयास करेंगे। आज किसी सुनी सुनाई बातों पर आंख मूंद कर भरोसा ना करें, सच्चाई को परखें तभी आगे बढ़ें। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापारियों के लिए आज कोई भी निर्णय बहुत ही सोच समझ कर लेना चाहिए। किसी अचानक से आई चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ सकता है, तो इसके लिए पहले से ही सचेत रहें। अगर कहीं निवेश करने का मन बना रहे हैं तो एक बार अनुभवी लोगों की सलाह जोड़ लें। कर्ज लेने से आज बिल्कुल बचें। विद्यार्थी की बात करें तो आज आपका मन पढ़ाई में लगेगा। आप जिस लक्ष्य की प्राप्ति चाहते हैं उसके लिए अच्छी योजना बनाकर कड़ी मेहनत करें, सफलता इसी से मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना चाहिए। जिन जातकों को हाई या लो ब्लड प्रेशर की शिकायत रहती है वह आज अच्छा महसूस करेंगे। प्रेम संबंध की बात करें तो आज आपके जीवन साथी के साथ आपकी नोकझोंक भी हो सकती है, बाद में सब कुछ ठीक भी हो जाएगा। अविवाहित जातक प्रेम संबंध में कोई भी नया रिश्ता बनाने से पहले सामने वाले को जरूर परखें। आज आपके प्रेम संबंधों में किसी प्रकार की चिंता उत्पन्न हो सकती है।
आज के दिन केला खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग क्रीम कलर, लकी नंबर 4 रहेगा। बात करेंगे kumb राशि की। kumb राशि में चंद्रमा दूसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपका मन आत्मविश्वास से भरपूर रहेगा, लेकिन मन में नकारात्मक विचार भी आ सकते हैं। छोटी मोटी परेशानियां आएंगी, उन परेशानियों पर विजय प्राप्त करने की कोशिश करें। कुछ नए विचार आपके लिए फायदेमंद साबित भी हो सकते हैं। आज अगर किसी की मदद करते हैं तो उसका फायदा आपको कहीं ना कहीं मिलेगा। बिना जांच पड़ताल किए किसी व्यवसाय या कानूनी दस्तावेज पर हस्ताक्षर तो बिल्कुल भी ना करें, इससे मुश्किलों में पड़ सकते हैं आप। व्यापार और धन की बात करें तो आज आपको व्यापार में लाभ होगा। व्यापार में जो भी आपके प्रतिद्वंदी हैं उन पर आप विजय प्राप्त कर सकते हैं। जो तक नौकरी कर रहे हैं उनके लिए भी आज के दिन अच्छा रहने वाला है। आपके सीनियर या बॉस आपके कार्य से प्रभावित हो सकते हैं, लेकिन आपको सलाह दी जाती है कि अपने बॉस के सामने खुद की पैरवी ना करें, इससे निगेटिव प्रभाव भी पड़ सकता है। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करने वाले विद्यार्थी अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति से लक्ष्य की प्राप्ति कर सकते हैं, तो मेहनत करें, उसी से सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको मौसमी बीमारियों को लेकर सतर्कता रखनी चाहिए। आपके शारीरिक और मानसिक बीमारी की जड़ आज आपका दुख हो सकता है। व्यायाम करें, खुली हवा में टहलें, आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें तो आज अपने जीवन साथी पर अपनी बातें थोपने से बचें, इससे कलह की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। अपने जीवन साथी को बराबर का अधिकार दें, इससे आपके संबंध मधुर बनेंगे। आज के दिन हरी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गुलाबी रंग, लकी नंबर 7 रहेगा। बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि में चंद्रमा तीसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको आपके छोटे भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा। आप किसी भी जरूरतमंद व्यक्ति की मदद जरूर करें, इससे आपको भी जीवन में फायदा होगा। आपके पिता या उच्च अधिकारियों का सहयोग आपको प्राप्त होगा। सामाजिक कार्यों पर ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। मन में नए नए विचार आएंगे, इन विचारों को सहेज कर अपने जीवन में आगे बढ़ें। स्वादिष्ट भोजन का आज आनंद उठा पाएंगे। परिवार के साथ किसी धार्मिक यात्रा पर जाने के, धार्मिक कार्य करने के अवसर आपको प्राप्त होंगे। आज किसी गलतफहमी के कारण आपके और आपके प्रियजनों के बीच लड़ाई हो सकती है, तो यहाँ पे सावधानी भी बरतें। व्यापार और धन की बात करें आज आपको आपके करियर में सफलता की प्राप्ति होगी। आज आप अपने विरोधियों पर विजय प्राप्त कर पाएंगे। आर्थिक मामलों में आपको सफलता की प्राप्ति होगी। परिवार के किसी व्यक्ति से आपको धन लाभ भी हो सकता है। जो तक नौकरी करते हैं उनको ऑफिस में ऐसे लोगों से सावधान रहना चाहिए जो उनके दोस्त तो हैं लेकिन उनकी छवि बिगाड़ने की कोशिश करते रहते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन मिलाजुला रहेगा। पढ़ाई से आपका ध्यान भटक सकता है, ऐसे में अपने लक्ष्य का ध्यान करेंगे तो आपको फायदा होगा। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। चुस्ती और फुर्ती का अनुभव भी करेंगे, लेकिन आपको मौसमी बीमारियों से सचेत भी रहना चाहिए। प्रेम संबंध की बात करें तो आज आप जीवन साथी के साथ समय बिता पाएंगे। साथ ही आप यह भी जान पाएंगे कि आपका जीवन साथी आपको कितना प्यार करता है। आज के चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सभी प्रकार के चमकीले रंग, लकी नंबर 9 रहेगा। तो मित्रों ये तो था आज के 12 राशि का राशिफल। अब जान लेते हैं आज का शुभ समय। आज का शुभ समय यानी कि गुलिक काल रहने वाला है सुबह के 7:07 से लेकर सुबह के 8:52 तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता लगेगी। आज का अशुभ समय यानी कि राहु काल रहने वाला है दिन के 10:37 से लेकर 12:21 तक। इस समय में कोई भी नया कार्य करने से बिल्कुल बचें, इसमें आपको असफलता लग सकती है। दिशाशूल पश्चिम दिशा में, पश्चिम दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा ना करें, यहाँ पे आपको नुकसान हो सकता है। और शुभ खाद्य आज का मीठी दही रहने वाला है। मीठी दही खाकर यात्रा आरंभ करेंगे, किसी नए कार्य को करेंगे, उसमें आपको सफलता लगेगी। तो मित्रों ये तो था आज का संपूर्ण राशिफल। कल के संपूर्ण राशिफल के लिए जुड़े रहें धर्म शिक्षा के साथ और देखते रहिए धर्म शिक्षा। जय माता दी।